कुछ दिन पहले सुशांत सिंह राजपूत के दोस्त गणेश हिवरकर ने न्यूज़ 18 को एक इंटरव्यू दिया था और उस इंटरव्यू में दावा किया था कि 13 जून की शाम को लोहे की रॉड और सरिया लेकर कुछ लोग सुशांत सिंह राजपूत के अपार्टमेंट में दाखिल हुए थे, सुशांत सिंह राजपूत के अपार्टमेंट में गए थे। हिवरकर ने यह भी दावा किया था कि हो न हो सुशांत सिंह राजपूत का कत्ल भी उन्हीं लोगों ने किया है। अब इसी कड़ी में एक और बड़ा गवाह निकलकर सामने आया है और वो गवाह दावा कर रहा है कि सुशांत सिंह राजपूत की हत्या 13 जून को रात के 11 बजे से साढ़े ग्यारह बजे के बीच में हुई है। कौन है ये गवाह, क्यों इस तरीके के दावे कर रहा है, आपको मैं सिलसिलेवार तरीके से एक एक चीज बताऊंगा। ये गवाह कोई और नहीं है, ये गवाह सुशांत सिंह राजपूत का पड़ोसी है। ये गवाह सुशांत सिंह राजपूत के अपार्टमेंट के पास में ही रहता है। इसने दावा किया है, उसकी, उसने अपनी ऑब्जर्वेशन के तहत बताया कि वो डेली देखता था कि सुशांत सिंह राजपूत के फ्लैट की लाइट जो है वो रात को ढाई से तीन बजे के बीच में बंद होती थी। यानी कि ये एक तरीके से सुशांत सिंह राजपूत का जो सोने का रूटीन है उसे हम कह सकते हैं कि डेली सुशांत सिंह राजपूत रात को ढाई से तीन बजे के बीच में सोते थे, तभी उनके घर की जो है सारी की सारी लाइट्स बंद हो जाती हैं। पड़ोसी ने दावा किया है कि 13 जून की रात को सुशांत सिंह राजपूत के फ्लैट की जो लाइट्स हैं वो 11 बजे बंद हो गई। ये बहुत ही चौंकाने वाला है और कई सवाल भी खड़े होते हैं, क्योंकि जिस घर की लाइट्स डेली रात को ढाई से साढ़े तीन बजे बंद होती, ढाई से तीन बजे बंद होती हैं, अचानक ऐसा क्या हुआ कि उस दिन सुशांत सिंह राजपूत के घर की सारी की सारी लाइट्स 11 बजे बंद हो गई। इस गवाह ने यह भी दावा किया है कि उस दिन लाइट न सिर्फ सुशांत सिंह राजपूत के कमरे की बंद हुई थी, बल्कि पूरे के पूरे फ्लैट की लाइट एकदम से बंद हो गई थी रात को 11 बजे, जो कि यूजुअली रात को साढ़े, रात को ढाई से तीन बजे के बीच में बंद होती थी। ये दावा किया है सुशांत सिंह राजपूत के पड़ोसी ने। पड़ोसी का ये कहना है कि जब रात को 11 बजे ये लाइट बंद होती है, उसी दौरान उससे ये पूरा संदेह है कि सुशांत सिंह राजपूत का कत्ल रात को 11 से साढ़े ग्यारह बजे ही हुआ। मैं इस गवाह की बातों को इतनी जो है तवज्जो इसलिए दे रहा हूं क्योंकि जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट निकल कर आई थी सुशांत सिंह राजपूत की, तो उसमें ये जो डॉक्टर्स थे उन्होंने दावा किया था कि सुशांत सिंह राजपूत की जो डेड बॉडी है, उस उनकी जान, मतलब जब वो डेड बॉडी रिकवर की गई थी उससे तकरीबन 12 से तेरह घंटे पहले जो है उनकी डेथ हुई थी। ये दावा खुद पोस्टमार्टम रिपोर्ट करने वाले डॉक्टर्स ने किया था। तो इस हिसाब से इस पड़ोसी ने जो टाइमिंग बताई है कि सुशांत सिंह राजपूत के फ्लैट की लाइट उस दिन रात के 11 बजे बंद हो जाती है, इसका मतलब यही है कि जिन लोगों के बारे में दीपेश हीवरकर ने, सॉरी, गणेश हीवरकर ने न्यूज़ 18 को इंटरव्यू दिया था और कहा था कि कुछ लोग सुशांत सिंह राजपूत के अपार्टमेंट में लोहे के रॉड और सरिया लेकर पहुंचे थे, तो यकीनन उन्हीं लोगों ने सुशांत सिंह राजपूत को मौत के घाट उतारा, उनकी हत्या की और उनकी हत्या रात को 11 बजे से साढ़े ग्यारह बजे के बीच में ही हुई है। तो ये साफ तौर से समझा जा सकता है कि एक साजिश के तहत सुशांत सिंह राजपूत के अपार्टमेंट में कुछ लोग एंटर करते हैं लोहे की रॉड और सरिया लेकर, और फिर अचानक से रात के 11 बजे लाइट बंद हो जाती है, यानी कि सुशांत सिंह राजपूत के रूम में वो लोग घुसते हैं, अंदर से लॉक लगाया जाता है और फिर लाइट बंद की जाती है और इसी दौरान सुशांत सिंह राजपूत का मर्डर किया जाता है। एक बात और है, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो बात निकलकर सामने आ रही थी कि सुशांत सिंह राजपूत ने अपने आप को रूम के अंदर लॉक कर लिया था। अभी तक ये चीज़ क्लियर नहीं हो पाई है कि क्योंकि सॉरी सुशांत सिंह राजपूत का जब रूम खोला गया तो उसके अंदर कोई भी चाबी नहीं मिली, क्योंकि अगर सुशांत सिंह राजपूत ने अंदर से जो है अपना रूम बंद किया होता तो चाबी उन्हें ज़रूर अंदर मिलती, लेकिन अभी तक किसी भी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी या फिर इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर को चाबी नहीं मिली है। इसका मतलब साफ है कि सुशांत सिंह राजपूत के जो वो हत्यारे, जो वो रॉड लेकर आए थे, वो सुशांत सिंह राजपूत के कमरे में दाखिल होते हैं, वो अंदर से उस रूम को लॉक करते हैं और फिर सुशांत सिंह राजपूत का मर्डर करते हैं। फिर खिड़की से या फिर किसी दूसरे रास्ते से वो लोग निकलते हैं और चाबी भी साथ में ले जाते हैं, क्योंकि चाबी अभी तक रिकवर नहीं हुई है सुशांत सिंह राजपूत के रूम से। तो एक ये बहुत बड़ा, मैं कहूँगा, सनसनीखेज खुलासा है जो कि सुशांत सिंह राजपूत के पड़ोसी ने किया है कि उस दिन सुशांत सिंह राजपूत के कमरे की लाइट 11 बजे कैसे बंद हो गई, क्योंकि यूजुअली सुशांत सिंह राजपूत के कमरे की लाइट जो है वो बंद होती थी ढाई से तीन बजे के बीच में, वही सुशांत सिंह राजपूत के सोने का टाइम था। उस दिन ऐसा क्या हुआ कि पूरे घर की 11 बजे लाइट बंद हो गई। बहरहाल ये एक बहुत बड़ा, मैं कहूँगा, एक खुलासा है और मुझे लगता है कि इन्वेस्टिगेटिव एजेंसियों को भी इस पड़ोसी से मुलाकात करनी चाहिए और कुछ चीज़ें निकलवाने की कोशिश करनी चाहिए ताकि एक क्लू मिल सके सुशांत सिंह राजपूत के केस में और इस इन्वेस्टिगेशन को सही दिशा में ले जाया जा सके और रिया चक्रवर्ती जैसे गुनहगारों को सलाखों के पीछे भेजा जाए और कम से कम फांसी की सज़ा हो जाए। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही, और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल में बने बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो आपको खुद ब खुद उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए।